हेलो एब्रिवान आज हम करने वाले है स्टेडेस्टिक्स का मीडियन डिस्क्रीट सिरीज में पिछली वीडियो में मैं इंडिविज्वल सिरीज का करवा दिया है अगर आप नहीं देखा तो आप जा सकते मेरे चैनल पर वीडियो में जाओ वहाँ पर चेक करो स्टेडेस्ट देखो। हुति है है कि देखो बएय जिसको पता है वो ठीक है जिसको नहीं पता मेरे छैनल पर से वीडियो में जआएओ वहां देखो क्या होती है ठीक है फिर आगे discrete series में किस तरह से दिया होगा आपको जैसे 2, 5, 7, 11 इस तरह से दियोगी और साथ में क्या दियोगी frequencies दियोगी 1, 2, 1, 2 इस तरह से तो आप क्या करेगे जब आप discrete series में median निकाल रहे होगे तो सबसे पहले आप निकालेगे CF CF मतलब cumulative frequency cumulative frequency में हम कैसे करते हैं 1 का 1, 1 प्लस 2, 3, 3 प्लस 1, 4, 4 प्लस 2, 6 तो यह आगया हमारा और सिग्मा FB हमारा क्या हैगा सिग्मा FB हमारा कितना हैगा जितना CF की last term होती है उतना ही आपका FB होता है तो यह आगया आपके पास तो इसमें कैसे करेगे भई हम the size of M equals to the size of N plus 1 divided by item यह भी सेम होगा जैसे अभी तक किया तो हम क्या करेगे एन कितना इसमें एक चीज याद रखो गई एक चीज याद रखो जब आपके पास F नहीं दिया तो तो N आप ऐसे गिंते 123 कितनी आइटम दियो जब आपके पास F आ गया तो आपका N replace हो जाएगा सिग्मा F से मतलब N का मतलब यहां पर गिंती करना नहीं है इस तरह से 123 पूर ना इसका मतलब है N का कि इसका सम क्या है सिग्मा F का तो मतलब जब भी F आएगा तो replace कर देगा वो N को तो 6 आ जाएगा यहां भी क्या बन जाएगा 6 प्लस 1 डिवाइड वाइड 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 टू कितना आपके पास कितना आ गया है 3.5 वही 3.5 कहां जैसे आएगा 3.5 थी में तो आएगा नहीं तो का आएगा यहां लाए करेगा CF में 4 में बिलकुल इसके सामने वाला जो X होगा उसको क्या लिखेगा मेडियन तो मेडियन हमारा कितना आ जाएगा 7 तो यह थी हमारी continuous series में discrete series में आप मेडियन कैसे निकालते है तो अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए थैंक्यू